इस जोतिस साथी यूटूब चानल का माध्याम बाट हमी और ले हजरोर का लागी जोतिस बास्तु धर्मदर्शन तथा विविन्न चाड़ परवशंग शंबंदित विशेस जानकार्य और प्रस्तद गर्दी आई रहेका छाउं। यदि हम्रो यूटूब चानल ले सस्क्राइब गरना बने न भूलनु अला रा साथमराय को बेल आइकन पने थिचनु बाय बने देखी हजुर अरुपनी हम्रो परिवार मा जोडिन शक्न होने छा आज हमी एकादस्मी मात्मी अंत्रगत अधिक क्रिष्ण एकादसी जुन पर परमा एकादसी को ब्रत कथालियर उपस्थित भाय का छाऊं। द्वापर यूक का समय मा भगवान युद्रिष्टिले भगवान स्री कृष्ण संगा विशेस बिदिद्वारा प्रश्ण गरना थालना चा कि हे प्रभो जगत पते मलमा शको कृष्ण एकादसीलाई कुन न अमले चिनेंच, युद्रिष्टिले भगवान स्री क्रिष्ण संगा प्रश्ण गर्दा भगवान ले भन्नुन चा कि युद्रिष्टिले मलमास भित्रको कृष्ण एकादसी अत्य tweeting एकादसी शन्, समस्त पापरो नाश्गर न शक्न एकादसी छिन् यो अत्येंती पवित्र र अच्छेक्न छेमता भईको एकादसी भईका कारण एसलाई परमा नामले चिन्न शकेंचा एक एस एकादसी को उपासना गर्नाले मनुस्यरोले भक्तिपनी प्राप्त गर्ना सक्षन और मुक्तिपनी प्राप्त गर्ना सक्दाशन एस प्रशंग मा कामपिल्य नामगरेको यवटा नगरमा अत्यन्ती रोचक खालको गटनाचा, त्यो गटनालाई महजरो सामू बिनम्रत्ताका साथ प्रस्तुदगर्न गई रहेको छुँ भनेरा भगवान श्रेक्रिष्णाले युदिष्ट्रेका सामू बताउन वायको थिय आमपिल्य नगरमा सुधेमा नामगरेका एक जना अत्यन्ते धर्मात्मा ब्रामण वस्ता थिये, उनकी पवित्रा नामगरीकी एक पति परायन पत्नी थिन, अगिलो जन्मको दुस कर्मा का प्रभाब का कारण ले गर्दा, ती ब्रामण दमपतियरू धन धान्यले रहित भ घर मा अतितिको स्युआ गर्नका लागे उनि तत्पद रहने गर्दिन, ये घर मा कुने अभ्यागार पाउना याथा अतिति आये बनि Shспad Bah legit, था पतित्रा भ॥ीक़किया अतितिको शतकार्मा घर्दा fews ॥ीयो भगवगई वस्नु पर्थियो ता पनी टी विशालाक्षी टी पवित्राचाई मदूर मुस्कान साथ रहनशक्ने सामर्थेता थियो। उद्ध्यम बिना धना आर्जान हुदै ना, इस्थाउमा कुने उद्ध्यम गर्ना सकी ये ना, तेसली उद्ध्यम का लागी भाई पनी मा परदेश जान्चु केई धना आर्जान गरेरा सुखा साथ हम्रो जीवन यापन गरौनला भनेरा सुधे माले पवित्राचाँगा आ आईले सम्म बलना शक्ने भाई के छुँँँँ, येस प्रिथिवी तल्मा जहा कही गय पनी पहिले जे दान गरेको छा ते मात्रे पाउन शक्के न चा, दान न गरीकना सुन को परवत्मा गई पनी के पाउन शकी दैना, ते तो अजुर जान्नु भाई कै छा, पूर्व ज पनी आमियोरको अबस्ता यस्ता यो एसे कारण कहीं जाने कुरा नगरा भनेरा सम्झाउन थाली रहेके थियन। उनले बंदय अगाडे बर्छिन के ये विप्यंद्रा पूर्व जन्मामा धन बस्त्र अन्न दान गर्न शके नौ। त्यसाईले ये जन्मामा अमले प्राफ्त गर्न शके नौ। विश्योका पालक श्वयम इस्वरले मात्रे आमिलाए दिन शक्षन। आमिलाए इस्वरले दिने भई यही पनी दिने शक्षन। अनेत्र गयरा मात्रे दिने कुरा वही नौ। ता पनी तपाई बिना म बख्ष्णपनी सकती ना, आमा, भुवा, दाजु, भाई, सासु, सासुरा, बंदु, बांधब, टोल, छीमेगी, कसाई का निम्ती पनी, पती नभाई की नारीलाई, राम्रो द्रिष्टिला इरदे एडि दैना, एसाई कारण जो मिलच, तेसाई मा चित्त बुजायर, यही ठाउमा बशाउ, पर्देस जानेकुरा नगर, भनेर, पवित्राले सुधे मालाई, सम्जाउने गर्चेन, एसरी सम्जाउने खेरी, उनले पनी नई राच्ये ताका साथ, अपके गर्नू, कसरिया गाडी बन्नू, भन्नेकुराको, कुने निस्चि अगमन भायो, रिशिलाई देखी सके पची, पवित्रा अत्यनती हर्चित भायर, मेरो जिवन आज बल्ला सफल भायो, ओहो, मा अत्यनती भाग्य मानी रहे छूँ, जसले गर्जा आज हजूर को दर्शन गरना पायके छूँ, बिधी पुर्वक रिशिको सत्कार गर्दै, स पुर्व जन्ममा दान नगरी कना, येस जन्ममा आमीले कसरी प्राप्त गरना शकाऊं लार, धन, विद्या, असल इस्त्री ता आमी पुर्व जन्मको कर्मले मात्रे पाऊना शक्षाऊं, ताई पनी मेरा पती मलाई छवडेर, आज अरकाई देश मा, पराया नगर्मा, रोकी राहिके छू, आज अहो भाग्याले हजुर नहीं यहां, आई पुगनु भायो, हजुर को किरिपा भायो बने, आमरो दारिद्रता हजुरले चाडए नहीं, नष्ट गर्देना शक्षाऊं, आमरो दारिद्रता नष्ट गर्ना शक्षाऊं, अजुर संगा छे मता पन रिशी कवडिन्यले बन्हों छाकी, पापको समुलाई नास गर्ना शक्ने भायो, सबई प्रकार का दुखर दरिद्र हरुलाई नास गर्ने, मलमास को क्रिष्ण पक्षे को एकादसी, जसलाई परमा नामले चिनींच, येस एकादसी को बिधी प्रुभक ब्रत उपासना गर भगवान सिवले नाई कूबेर लाई धनका मालिक बनाई देका हुन, अईले सम्मान सवेवन्दा धनी रर संपन्नासाली बने रहामी, कूबेर लाई चेंदय आईरैका छौं, येई परमा एकादसी को तपक का कारण, परमा एकादसी को उपासना को कारण, र भक्ति भाव क प्रभाब का कारन कुब्यर सभीवन्दा धनी ब्यक्ति कहले का हुन। अनि यही ब्रत का कार्णेगर्दा सत्रु रहित राज्य को राजा वहर अब्देमी सुसासित राज्य का राजा का रुप मा इस्थापित हुन पाये बने यही परमा एकादसी को ब्रत का कारण ले उपासना का कार्णेगर्दा पती परायन सुन्दरी इस्त्री को पती वहर उ आपनों जीविका धान सकेका थिये। एसाई कारण हे विशाल आक्षे यो ब्रत अत्यनते मंगल्ला कारी बर्त चा। तिमी दमपती हरुले विदिवत रुपमा रात्रीमा जागन सहित एका अधसिको ब्रत उपासनागर। तिम्रा निशेपनी दुखकस्टरु ना सुनेशन तिम्रों जीवन सफल रहनेचा पानेरा रिशी काउडेनले परमा एका अधसिको ब्रत महीमा का बारेमा पवित्रालाई बतायकी थिन। एक्रम मा रिशी काउडेनले कल्याण कारी पंच रात्री ब्रत का बारेमा पनी बतायका थिये। रिशी काउडेनले बताया। जुन ब्यक्तिले ये पांच रात्री ओरमा एक छाक मात्रे अथो ये पांच दिन मा एक छाक मात्रे अभिश्यानन भोजन गरेरा ब्रत गर्दा छा। तेसका सबई पापरो ना सुनेशन येसमा कुले संधिय चाहिना। येसे करमा रिशीले बन्चान की जुन जनले ये पांच दिन सम्मन प्रातकाल मा इसनान गरेरा नित्या नियमित पांच दिन सम्मन फरक फरक ब्रामन लाए ब्रामन भोजन गराऊंचा। उसले सबई खाल का पुन्य अरु प्राप्त गरन शक्ता छा। तो पुन्य कारक ब्यक्तिका रुप मा इस्तापित होने छा। येसे करमा रिशीले अगारी बन्चान की जो जनले ये पांच दिन सम्मन स्वच्छ सुद्ध जल पून घडा दान गर्दा छा। उसले चराचर जगत्मा रहेका सबई बस्तोरु दान गरेको फल प्राप्त गरना सक्ता छा। ये परमा एकादसी मात्रे होई ना परमा एकादसी देखी पछाडी का पांस दिनारु एती महत्तो पुना छन भानेरा उनले चार्चा गरेका ठिये। एसे क्रमा उनले अगाडे बन्छान की जो जन इपांस दिन मा अटल ब्रह्मचरे मा रहन्छा। उसले स्वर्गा लोक मा पने सबई फरकार का भोग बिलासरु गरना पांँछा। आनंदसंगा जीवन जीवन पांँछा। भने र रिशिक कावडिन नेले बताये बमोजिंती ब्रामन दम्पतिययों बिदी पुरुवक अधिक मास भर श्रदा भक्तिका साथ रहे र परमाएका अदसे को बिदी पुरुवक अहरात्र ब्रतपुरा गरे र परमा एकादसेmeal य। चाड़े का पांस रात्रे सम्म पनी उनियोर ले बिधी बत्रुप मा ब्रतवसे का थिये। राजा सत्य हरिस्चंद्र पनी यसी ब्रतका कारण ले गर्दा पुन्य लोग प्राप्त गरन शके, सुखी रहन शके और उच्च कोटी को राज्ये प्राप्त गरन शके का थिये तेसे कारण अधिक मास भित्र को कृष्ण पक्षे को एकादसी थि जसले आमी परमा एकादसी बन्चाऊं यो परमा एकादसी अत्येंते पुन्यकारक्ष अत्येंते मंगलकारक्ष यो एकादसी को ब्रत उपासना गरेव बने देखी निशेपनी हमरा शंपुन दुख, दारीद्रिय, अभाब, असांती, बेचाईनी पन अरू, अटनेशन और आमिलाई सुख, सांती, अईश्वर्य, धन, धान्यले, परिपोना का साथे, मनमा आनन्द और पारिवरिक जीवन पनी सुखत्ता का साथ बेतित होना सकनेशा, तेसले परमा एकादसी को बिदिवत रुप मा ब्रत उपासना गरूं, येस जीवन मा त्रै होईना, परलोको जीवन पनी सुख, वन दका साथ बेतित गर्ना सकुँ, अजोरलाई आजोको सामागरी कस्तो लाग्यो, और येस सामागरी का बारे में केई जीग्यासा, वहे का खंड में येस सामागरी को कमेन बक्ष मा गयर, आपना जीग्यासारू प्रस्तत गर्ना सक्नोंने शा, धनिवाद,